आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हमें आव्यूह ए का मान दिया हुआ है जो तीन बाई तीन के क्रम का है, जिसकी पहली पंक्ति एक दो तीन, दूसरी दो चार पाँच व तीसरी पंक्ति जो है दो पाँच छः है। तब हमें ए व्युत्क्रम का मान ज्ञात करना है। चलिए इस प्रश्न को हम हल करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सारणी ए निकालेंगे। इसका मान क्या होगा, एक गुणा चौबीस माइनस पच्चीस, यहाँ से माइनस दो गुणा क्या हो जाएगा, इससे गुणा करना तो ये वाली ये वाली स्तंभ और ये वाली पंक्ति हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, बारह माइनस दस और प्लस तीन, जब तीन लिया है तो ये वाली स्तंभ और ये वाली पंक्ति तो कितनी हो जाएगी, दस माइनस आठ, दस माइनस आठ, तो इसका मान कितना आ जाएगा, एक माइनस ये हो गया दो माइनस दो गुणा दो चार, और ये कितना हो गया दो छः। तो यहाँ पर से इसका मान कितना हो जाएगा, माइनस में होगा, चौबीस माइनस पच्चीस माइनस एक, तो इसका मान कितना निकल के आ रहा है हमारे पास में, पाँच, ए, ए का मान कितना निकल के आ रहा है, छः माइनस पाँच मतलब एक, ए का मान निकल के आ रहा है एक। अब हम क्या निकालेंगे, ये निकालेंगे, ठीक है। तो इसका मान क्या होता है, सेखंडज ए का मान होता है सेखंड इस प्रकार से, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, सेखंड एक एक, सेखंड एक दो, सेखंड एक तीन, और इस प्रकार से हम इसे लिखते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि हम सेखंड कैसे निकालते हैं, ठीक है। सेखंड निकालने का एक सूत्र होता है जो होता है सी आई जे बराबर माइनस एक का घात आई प्लस जे और एम आई जे। ये एम जो है ये इसका उपसारणी है। चलिए इसे हम नीचे हल करते हैं। सी एक एक का मान क्या होगा, चलिए देखते हैं। इसका क्या होता है, ये सखंडजों का, सखंडजों का क्या होता है, ये परिवर्त होता है। चलिए इसे अब हम हल करते हैं। तो यहाँ पर से हमारे पास क्या आ जाएगा, सी एक एक का मान क्या होगा, यहाँ पर से चौबीस माइनस पच्चीस, तो ये कितना हो गया, चौबीस माइनस पच्चीस, ठीक है। चलिए यहाँ पर से हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर आएगा क्या माइनस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस। कैसे, माइनस एक का घात आई प्लस जे है, ठीक है। अब यहाँ पर आई प्लस जे का मान रखते हैं, एक प्लस एक दो, तो माइनस एक का घात दो मतलब एक। बिल्कुल उसी प्रकार से जब हम यहाँ पर रखते हैं एक प्लस दो मतलब तीन, माइनस एक का घात तीन मतलब माइनस एक। इस प्रकार से जब हम सम संख्या रखेंगे तब यहाँ पर एक आएगा और जब हम विषम संख्या रखेंगे तब यहाँ पर माइनस एक आएगा। तो ये इस प्रकार से माइनस आया, तो यहाँ पर से इसका उत्तर कितना आ रहा है, यहाँ पर कितना आएगा बारह माइनस दस, यहाँ पर कितना आएगा दस माइनस आठ, यहाँ पर कितना आएगा? बारह माइनस पंद्रह, यहाँ पर कितना आएगा? छः माइनस छः, यहाँ पर कितना आएगा? पाँच माइनस चार, यहाँ पर कितना आना है हमारे पास? दस माइनस बारह, यहाँ पर पाँच माइनस छः और यहाँ पर चार माइनस चार और इसका परिवर्त, ठीक है? इसका परिवर्त निकालेंगे तो ये किसका मान क्या हो जाएगा यहाँ पर से? एक, ये हो जाएगा तीन, ये हो, जा, ये हो जाएगा क्या? बारह माइनस दस दो, और ये सामने ऋण का चिन्ह लगा इसलिए हो जाएगा क्या? माइनस दो। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक माइनस दो और यहाँ पर से हो जाएगा क्या? दो। अब यहाँ पर क्या आएगा? तीन शून्य माइनस एक, यहाँ पर क्या हो जाएगा? माइनस दो एक और यहाँ पर शून्य और इसका क्या? परिवर्त, ठीक है। अब परिवर्त करने का क्या मतलब होता है? पंक्ति को हम स्तंभ बना देते हैं तो वो हमारा क्या हो जाता है? परिवर्त हो जाता है। तो यहाँ पर से हमारा क्या मान निकल के आएगा? यहाँ पर से, यहाँ पर से हमारा आया एक माइनस दो दो तीन शून्य माइनस एक माइनस दो एक व शून्य। ये हमने क्या किया? हमने पंक्तियों को स्तंभ बना दिया। ये हमारा क्या आया? ये आया। अब हम जानते हैं कि किसी का भी व्युत्क्रम निकालने का मान क्या होता है? बटे में इस प्रकार से लिखते हैं हम। तो चलिए यहाँ पर से अगर इसे हम हल करेंगे तो यहाँ पर से क्या मान आएगा? यहाँ पर से हमारा सारणी ए का मान कितना है? एक बटे एक, ठीक है, एक आया है मान हमारा एक बटे एक, और यहाँ पर हमारे पास गुणा में क्या होगा ये वाला मान, तो एक तीन माइनस दो माइनस दो शून्य एक दो माइनस एक शून्य, और यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। आशा करते हैं आपको समझ में आया है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।